इसे मैंने खरीदा था Amazon से 2500 रुपीज में मैं आपको इसका प्राइस भी दिखा देता हूँ उसके बाद हम करेंगे इसकी Unboxing तो यह देख सकते हो इसे मैंने खरीदा था 6th January 2021 को यह रही हमारी बोट तो यहाँ पे आप इसका प्राइस देख सकते हो 2499 अगर आप इसे खरीदना चाते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों वहाँ से जाकर आप इस बोट को खरीद भी सकते हो तो यह एक रेसिंग बोट है तो बाहर जाकर इसे टेस्ट भी करके देखते है इसकी स्पीड कितनी है तो इस बोट की सबसे खास चीज़े क्या है यहाँ पर सारी चीज़े लिखी वी है जैसी कि आप पड़ सकते हो प्रोफेशनल लाज टॉर्शन प्रोपेलर दिये गए है इसके अंदर लाज कैपैसिटी रिचाजबल बैटरी है पावरफुल हाइ स्पीड मोटर है आर्सी सिस्टम है तो बॉक्स के पीछे भी मैप को दिखा देता हूँ इस तरह की येलो एंड ग्रे कलर की बोट मिल जाती है मैं इसके अंदर इस तरह का एक रिमोट मिल जाता है 2.4 गिगर्ट का रिमोट है इसके अंदर तो चलिए दोस्तों बिना वक्त पेश्ट रिया फटाफट से इसकी कर लेते हैं अन्बोक्सिंग दोस्तों आपने अभी तक चटपट टॉय टीवी को सब्सक्राइब नहीं क्या तो जल्दी से सब्सक्राइब करना साथ आपने बेल उकान भी दबा देना और अल नोटिफिकेशन को भी जरूर चाउन कर देना ताकि मैं जबी भी नई वीडियो डालू वह वीडियो आप सबसे पहले देख सको इसके अंदर से भी निकाल लेते हैं हमारी बोट को बाहर बहुत ही हलकी बोट है गाइस और क्या-क्या चीज़े हैं इसके नीचे ओ भाई साथ इतना बड़ा एक रिमोट मिलता है इसके साथ और ये रहा इसका चारजर तो इसे भी रख देते हैं साइट में तो ये क्या चीज़े यार मुझे पता नहीं है इसे देखते हैं थोड़ी देर में ये रहे इसकी यूजर गाइड सारी चीज़ें इसके अंदर दी गए इस बोट को किस तरह से यूज़ करना है और बैटरी कितनी देर तक चार्ज करना है सारे सेपटी फीचर भी दिये गए इसके अंदर है तो चलिए इसे भी रख दिते हैं साइड में यह रहा इसका चार्जर काफी ज़्यादा बड़ा चार्जर मिलता है इसके साथ अभी यह रिमोट दिखा देता हूँगा, इसमें आपको उसके बाद में बोट दिखाऊँगा, उसके बाद हम चलेंगे बाहर इसे चलाने के लिए, काफी ज़्यादा तगडी क्वालिटी है इस रिमोट की काफी ज़्यादा बड़ा भी रिमोट है तो यहाँ पर इसका on off वाला switch यहाँ से से मैं on कर देता हूँ यहाँ पर light जनने लगी है तो इसके अंदर already मैंने यहाँ पर दो batteries डाल के रखी हुए guys यह है इसका left right जाने का steering यहाँ पर इसका trigger इसे हम इस तरह ते प्रेस करेंगे तो यह forward जाएगी इसे उपर के और करेंगे तो यह reverse जाएगी तो यहाँ पर tune in करने के लिए देख सकते हो left right को भी tune कर सकते हो इस boat को यहाँ पर दिया गया एक छोटा सा switch बहुत ही मस्त quality का remote है तो इसे रख लेते हैं side में तो यह क्या चीज़ है यार इसे open करके देख लेते हैं जल्दी से अब समझाया गाईस यह stand है यार इस तरह से stand बनाना होता है हमें तो stand के उपर हम हमारी boat को रख सकते हैं तो यह बन चुका है हमारा boat का stand देख सकते हो guys इसके उपर मैं आपको रख के भी बताता हूँ ओ माई गॉड काफी ज़्यादा मस्त लग रही है अभी हमारी boat चलिए यह boat मैं आपको करीब से बता देता हूँ इसका model number है 7013 यहाँ पे लिखा है इसका नाम पता नहीं क्या नाम है तो यहाँ पे लिखा है boat गोल कर तो यहाँ पे side में देख सकते हो दो fins भी लगाए गए है ताकि यह boat को aerodynamic shape दे सके तो battery यहाँ पे अंदर होती है मैं आपको battery भी निकाल के दिखा देता हूँ दोस्तों इस तरह से हटाना होता है हमें यह रही हमारी battery six cell वाली battery मिल जाती है हमें यह निकाल के भी मैं आपको दिखा देता हूँ काफी जादा तगड़ी battery मिलती है हमें तो इसे चलाने के बाद हमें पता चलेगा कितनी दे तक backup दे सकती है यह तो यहाँ पर दो motors लगी हूँ है काफी जादा बड़ी-बड़ी motors लगाई गए इसके अंदर यहाँ पर इसका controller कुछ दिया गया है तो चलो इसे वापस लगा लेते हैं गाई सपन तो यहाँ पर देख सकते हो काफी जादा बड़े-बड़े दो propellers भी दिये गए है overall दोस्तों जादा इसकी quality की बात करूँ मैं काफी जादा तगड़ी quality है इसकी मुझे तो इत्दा मस quality लगी और बहुत ही जादा हलकी भी है बोट तो मस quality है यार इसकी तो चलो दोस्तों अभी चलते हैं बाहर लेक के पास उसे चला के देखते हैं इसकी top speed कितीनी है और यह किस तरह से काम करती है तो चलो let's go पास्टर झाल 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 झाल